एक और बड़ी खबर, मुश्किलें यहां पर बढ़ती भी नजर आ रही है क्योंकि कॉंग्रेस की तरफ से बाला साहिब थोराच ने दावा कर दिया है कि अब हम विपक्ष के सबसे बड़े दल हैं हम कल मिटिंग में तैय करेंगे कि क्या करना है एनसीपी ने दावा ठोक दिया है नेता प्रतिपक्ष पर शरत गुट के जहन पाटिल ने स्पीकर को एक लैटर भी लिखा है लेकिन दूसरी तरफ कॉंग्रेस कह रही है कि आपके पास तो नंबर ही नहीं है तो आप प्रतिपक्ष का नेता कैसे चुन सकते हैं वो कॉंग्रेस की तरफ से चुना जाएगा और इसको लेकर कॉंग्रेस की कल बड़ी बैठक होने जा रही है